दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फोटो का साइज MB से KB में कैसे करते हैं आपके फोटो का साइज कितना भी MB क्या ना हो आप जितना चाहे उतने KB का फोटो आप बना सकते हैं तो कैसे बनाते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपको इस app को open कर लेना है इस app का नाम मैं बाद में बताऊंगा पहले इसे कैसे use करते हैं मैं आपको बताता हूँ इस app को open करने के बाद आपको कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा उसके बाद choose photo पर click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर gallery को open कर लेना है उसके बाद यहाँ से अपने photo को select कर लेना है जिस photo का size आप कम करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं अपना photo select कर लेता हूँ तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं कि हमारे photo का size kb में 1923.64 kb है और mb में 1.92 mb है तो यहाँ पर मैं अपने photo का size कम करके आपको दिखाता हूँ सबसे पहले यहाँ से आपको kb को select कर लेना है उसके बाद जितना kb का आप photo बनाना चाहते हैं उतना यहाँ पर type कर देना है आपको तो यहाँ पर मैं 50 kb का photo बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं 50 type कर देता है उसके बाद compress पर click कर देना है तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे photo का size कम हो गया है यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि हमारे photo का size kb में 49.06 kb है और mb में 0.04 mb है तो दोस्तों इस तरह से आप अपने photo का size कम कर सकते हैं दोस्तों इस app का नाम Q Reduce Light है अगर आप इस app को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के description box में मैंने link दे दिया है